हेलो फ्रेंट्स हमारे चनल पर आफ सभी का सभागता है उमीद आफ सब अच्छे होंगे तो आज की वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं बॉर्लपूल की बॉशिंग मिशीन जे आपने फ्लिपकार से प्रचेज की है काफी अच्छी डील इस पर हमको मिली है ज तो आप देखिए जे 7.5 kg की सेमी आटोमेटिक मशीन है तो जहां पर इसका और स्टेकर लगा हुए जहां पर इसकी डेटेल दिया है इसका मॉडल 30291 है मैजिक क्लीन 7.5 kg ग्रेकर लह रहा है इसका तो जहां पर इसका सीरियल नंबर दिया गया है जे मशीन का हर एक मशीन क का अलग होता है तो जहां पर नीचे हमारा बेल दिया गया है इस पर तो अगर हम इसके साइड से बात करें तो साइड से इसका बॉक्स कुछ इस तरह से दखाई देता है दी गी है और इसका जो मॉडल है 300291 दिया गया है तो आप देखिए इसकी जो मैक्सिमम रेटेल प्राइज है 14 या 700 रुपे है लेकिन हमको जे 9500 में मिली है फ्लेपकार बिग बिलियन सेल में तो जे है मैजिक क्लीन 7.5 kg ग्रे कलर में इस 5 यर की बरंटी रहने वाली है जो इसकी मोटर होती है इसकी 5 यर की बरंटी मिली गे हमको जहांपर इसके कुछ कस्टमर केर के नंबर दीए घिये और डिटृल दिए गी आप चेक कर सकते हैं जहांपर बक्स पर और कुछ खास नहीं है जहांपर नीची एक वार और इसका टॉलफरी नंबर दिया गया है कर अगरा हम back side से चरह करें तो back side से भी same उसी तरह से झाल दिखाई देता है box जिस तरह से front बें था और यहांपर back लेखा भी हुआ है तो यहांपर कुछ खास नहीं है तो उपर की तरफ लेखा हुआ है do not step on जाह पर पैर रखने की इजाजत नहीं दी जाती है तो साइड से भी भॉक्स से भी उसी दिखाई है जहाँ पर को से इस तरह से सकते हैं और के इस dennसे आपने इसको करना भॉस को तो बॉक्स की कंडिशन काफ सी है तो ज़़ादा डैमच नहीं है कही से छहां से बॉक्स पटा अध's सोब κα CAP तो चलिए फरांट सभी हम ज्यादा टाइम बेस्ट नहीं करते हैं जल्दी से हम इसको अनबॉक्स करते हैं इसकी जो स्टेप पर इसको साइड में हटा देते हैं और बाहर निकालते हैं हमारी मशीन को अब देखें अब देखें मशीन फ्रांट से को इस तरह से दखाई देती हैं इसको अनबॉक्स कर दिया है पूरी की पूरी ग्रेए कलर में अभी यह जैए तो जहां पर फिर से स्टार रेटिंग का स्टेकर दिया गया है और जहां पर रैट रैप भी दिया गया है इसको चूहे वगएर भी नहीं काट सकते पहले क्या होता था कि मशीन में चूहें एंटर कर जाते थे वो इसको काट देते थे तो जहां पर देखें आप फाइव य तो साइड से आप देखे कुछ इस तरह से दखाई देती है और बाक साइड से कुछ इसतरह से दखाई देती है जहांपर फिर से morder number और dial number दिया गए इस पर पूरिव ऑब कि पूरे डिटेल यहां पर आती है यही सेम डिटेल आपके बल पर भी मिलेगी और बॉक्स पर भी यही सेम डिटेल है जहां पर इसके बुछ वार्निंग दी है अश्यूं तो बैग से देखे ज़िए पेक से कुझ इस तरह से दख़ाई देती है अब हम इसके टब को चेक करते हैं वाशिंग टब जो है इसका तो इसका जे उपर का कवरे इसको हटा देते हैं तो आप देखें काफी अच्छा साइज है इसके वाशिंग टब कभी तो जहां पर इसकी कुझे असेसरी दी गी है और जहां पर इसके ब्रश लगे हुए है और जहें पॉच दिए हुए है अगर आपको कोई भी शाय्ट का बटन बगरह तूट जाता तो वो इसमें आ जाता है इसको आप असानी से निकाल सकते हैं जहां से इसमें स्टोर हो जाता है वो तो आपका मशीन के अंदर नहीं अटक अच्छे से क्लीन हो जाते हैं तो देखिए इसकी पावर के विल है थ्रीपन का आप हमको टॉप मिलता है जहां पर थ्रीपन टॉप दिया गया इसके साथ काफी अच्छी क्वाल्टी का लग रहा है और जहां पर भी इसके जो है मैनुफेक्ट्र डेट दीगी है आप अच्छी लग रही है और बाइर की लैंथ अगर हम बात करें तो अप्रॉक्सिमेटली जे टू मीटर होगी दो मीटर की वायर दीगी इसके साथ में जो के इनाफ है हमारे गर के लिए हमारा प्लग साथ में होता ही है और यह जो है आउटलेट की पाइप दीगी है जहां से पाइप है हमारी जी और जे वाला पॉश्चन फाइवर का दिया गया और प्लास्टिक बॉड़ी है तो इसमें राष्टा आने का कोई भी चांस नहीं है सालों साल चलने वाली है हमारी जे मशीन इसके टव का साइज काफी अच्छ है आप पूरी फैमिली के कपड़े एक साथ इसमें दो सकते हैं वाश कर सकते हैं तो चलिए भी हम इसको दुबारा से रख देते हैं अंदर जेरी इसकी पाइपिश को भी हम अंदर डाल देते हैं तो इसका ऊपर का फ्रंट का गवर है त तो जहां पर कुछ बॉर्णिंग दीगी है तो जो इसका यूजर मैनुल है इसकी कोई खास जुरूरत नहीं पढ़ने वाली इसको हम साइड में कर देते हैं तो प्राइम उबर भी काफी अच्छा दिया गया इसमें तो एक बार में काफी कपड़े इसमें आ जाएंगे चलिए फ्रेंट अभी हम चलते हैं कि इसको यूज कैसे करना है आप देखिए जहां पर इसके टाइमर दिया गया है यहां पर और यह साथ में ड्रेन की नौब दीगी है जहां पर त्री नौब आपको देखने को मिलती है तो जहां पर जो इसमें पूरा पूरा वाटर होता है तो देखिए अभी जे स्टार्ट हो चुका है इसमें अवाज आना स्टार्ट हो जाता है तो जहां पर एक वाश सेलेक्टर दिया गया है अगर हम इसको इस तरफ रखते हैं तो हमारा जो वाटर है वह हमारा टब में आता है इसमें वाशिंग टब में आता है तो अगर हम इसको इस साइड कर देते तो आप देखिये जहां पर स्पे भी लग कर देते हैं ओर Kingdom के साथ क्नेक्ट तो इसमें अलारम भी दिए गया है जब हमारा टाइमर कंप्लीट हो जाता है तो यह वा जा तो आपको पता चल जाता है कि हमारे कपड़े वाश हो चुके हैं तो आप देखिए जहां पर एक और 7.5 kg जहां पर भी लेखा हुआ है मैजिक लीन इसका मॉडल नंबर दिया गया है जो इसका सबस्क्राइब कर लिजिये तो अगर आपको हमारी वीयो अच्छे है ले तक चैनल को सब्सक्राइब कर लिए साथ में बढ़ आइकन को फ्रेस और बिडियो को लॉक्त कर देना हम इसी तना की वीडियो आपके लिए ल